हाई गाई वेकम बैक टू चैनल तो आज के इस वीडियो में हम समझें कि इस वीडियो के लिए है और किन को इस वीडियो को देखना चाहिए कम्प्लीट गाइस पहले डिस्क्लेमर देदू यह वीडियो बहुत लंबा होने वाला है क्योंकि मैं जो भी बात करूंगा एक बिगनर्स के यानि जो नए ने बंदे मार्केट में आते हैं उनके परस्पेक लगाते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर पहली वार चैनल पर आयो होते हैं तो सबसे पहले हम समझते कि हमको अकाउंट किस पर बनाना है और अकाउंट कैसे बनाना कौन सा वेबसाइट है तो सिंप्ली हम टाइप करें यहाँ पर नाम लिखा हुआ है चार्ट मार्केट न्यूज स्क्रीदर कम्यूनिटी मॉर यहाँ पर लोगो बना हुआ है यहां पर इंडिया से लॉग इन कर रहे हैं तो देखें हम पर तीन इंडियन मार्केट का बैंक निफ्टी का और बिटकोईन या क्रिप्टो कुरांस है हमारा स्मूर्च चलेगा आप दुबारा से देख लीजे इन डॉट ट्रेडिंग डॉट कॉम सर्च कर सकते हैं या आप डिरेक्टली गूगल पर आके ट्रेडिंग व्यू सर्च करेंगे तो आपको यहां पर आपको मिल जाएगा आप से अब सबसे पहले हम जाते हैं इस व करके आप बना सकते हैं तो हम यहां पर हमारा पास अकाउंट नहीं है don't have an account इस पर क्लिक करने वाले हैं और साइन अप जहां पर आपको इस छीन पर दिखेगा यहां पर हम साइन अप करने के लिए यहां पर आ गया साइन अप तो गूगल से साइन अप करना है निया गूग नहीं बना है तो मैं इससे आपको डेमो करके दिखाने वाले हैं नेक्स्ट पे गए जो जीमेल का आपका आईडी पासवर्ड है सेम जीमेल आईडी पासवर्ड आपको यहां डालना है और आपका जो अकाउंट है वह एक्टिवेट हो जाएगा तो गाइस मैंने सिंप्ली पासवर्ड अपना डाल दिया और यहां पर मेरे अकाउंट पर जो जहां पर मेरा गूगल लॉग इन है यहां पर मेरे टोगल आएगा मैं उसको फटाफट से अउन इसके यहां पर एक्सेप्ट कर देता हूं आप भी अपना फोन चेक कर सकते हैं य तो मैं सिंप्ली यहां पर जैसे मैं लेस सपोज नाइट ट्रेडर के लिए बना रहा हूं नाइट ट्रेडर मतलब जो हमारे चैनल का नाम है इसके ठीक है यहां पर आप डाल सकते हैं आप आउट फो मार्केटिंग इमिल्स तो यहां पर आपको नो करने नहीं तो अन्नेसे यहां पर यहां पर लगा दिया और नाम लिख दिया है ठीक है अब कंटिनिव आगे करेंगे यूजर नेम इस अलड़ी टेकन तो यहां पर कुछ ऐसा हमें करना पड़ेगा जो किसी ने नहीं ले रहा हूं जैसे आयम नाइट ट्रेडर यह सायद किसी ने ना लिखा हूं द करना नहीं ने रहा है ठीक है आप यहां पर तोगल की जगा मेरा यहां पर करना तक है अब मेरा प्ग्रेड करने के लिए वैसे तो गाइस मेरे पास एक Uber है लेकिन इस वीडियो के लिए, इस डेमो के लिए मैंने वो यूज नहीं किया है, मैं चाहता था कि आप लोगों को शिखा दूँ, तो देखिए आप यहां पर क्या रहा है, अब यह जो मतलब अवातार बन रहा था, अब मेरा लोगो आ या नि मेरा अकाउंट क्रेट हो चुका है, तो इसलिए आपका अकाउंट बन जाएगा, ठीक है, अब हम दिखें, नेक्स्ट यहां पर आटोमेटिड सारा वाच लिस्ट और यह सब रहता है, अब हमें क्या करना है, अब ट्रेडिंग व्यू पर जाने के लिए, हमको सिंपली जो चार्ट वगरा हमको देखना है, वहां ज इसलिए के साथ हो सकता है, यह पूरा वाइट है, तो अभी यह जो पूरा सिस्टम है, बिलकुल न्यू है, यहां पर कुछ प्रीमियम नहीं है, कोई कुछ नहीं है, जैसे आपको यही दिखेगा, अब यहां पर बोल सकते हैं, कि यहां पर मुझे यही क्यों दिख रहा है, निफ्टी फिफ्टी बैंक, निफ्टी, यह, CNXI, SPX, और स्टॉक्स में, रिलाएंस, एक्सिस, क्योंकि हम इंडिया में हैं, इंडिया में लॉग इन किया है, यह इन डॉट ट्रेडिंग व्यू हमने खोला है, इसलिए, क्योंकि I.N.Stand for India, तो इंडिया में जो चीज़े ह और यह, इंडिया का जो मार्केट है वह दिखाएगा, यहाँ पर क्रिप्το मार्केट भी दिखाएगा, फोरेक्स मार्केट भी दिखाएगा, तो हमने समझ लिए कि अकाउंट कैसे बनाना है, और इस जो चार्टिंग वेबसाइट का पेज है, इस पे कैसे आता आना है, after clicking charts तो हमको पूरा एक नया पैनल मिल यहां पे कोई भी asset का price represent होता है अब price represent के लिए आप ऐसा देखते हो और ठीक है let's suppose कि हम लोग ऐसा एक line देखते हैं अब यह line क्या है price उपर हो रहा है नीचे हो रहा है किसी stock का किसी coin का वो इस line से represent होता है आने वाले time में line के अलावा भी क्या क्या चीज है वो सब मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है तो सबसे इधर side में चलेंगे पहले इस side के हम जो चीजे हैं उसको cover करेंगे किस लिए है उसके अपर की चीज है इस सारे चीज के प्यास को करना और उसको सबसे पहले हम चलते है पहले option के तरफ जो कि है हमारा watch list अब watch list क्या है watch list वह होता है जिसमें आप कोई भी stocks को को कोई प्यूं। क्रिप्टो करेंसिस को को अब भी अगर आप फोलोगे तो default बाइस जो चीजे है यानि बाइस जो stock है crypto point है वो अल्रडी आपको मिलेगा जैसे nifty 50 इंडिया का जो index है वो bank nifty जो index है वो उसके बाद यहां पर आपको मिल जाएगा S&P basic के उपर S&P 500 ठीक है वो आप देख सकते हैं यहां पर nifty IT का sector देख सकते हैं अलग-अलग index है अब अगर आप stocks की बात करो like shares की बात करो तो lines का देख सकते हो access bank का देख सकते हो HDFC का तो यह सारे वो shares के price है जो यहां पर already आपको watch list में मिलते हैं ठीक है अब आप जब जिसे किसी एक के उपर let suppose कि मुझे reliance के उपर जाना है तो मैं reliance के उपर click कर दूँगा ऐसे ठीक है उसके बात देखें यहां पर reliance industry का नाम आ जाएगा कौन से stock exchange पे है एक दिन में कितने percent का gain था यानि जो last इसका जो trading session था यानि yesterday उसमें 2.95 percent का इसने upper move दिखाया day का high and day का low यानि एक दिन में जो उस दिन का price let's suppose कि मैं यह record कर रहा हूं 20 तारीक है तो 20 तारीक में low कितना गया मार्केट जब open हुआ तो कितना low गया वो और कितना high गया वो वो दोनों चीज यहां पर represent होती है ठीक है और इनके ratios क्या है earnings क्या है वो सारे चीजे आप नीचे यहां पर देख सकते हैं थोड़ा सा trading view technicals पर भी indicate करता आपको strong buy strong sell इस पर rely नहीं करना आपका ज्यादा क्यूंकि यह कभी-कभी गलत information भी हमको provide करे तो आपको खुद का technical analysis करना है और समझाना तो अब यह watch list मैंने simple से आपको बता देगी watch list किसी भी चीज़ का हो तक तक crypto का Forex का और and किसी भी चीज़ का अब आ उसके नीचे का जो option आता alert का अब alert किसले हम use करते हैं कैसे create करना हो तो मैं आपको बताऊं गही तो alert का simply मतला होता है कि let suppose कि अभी reliance का price चल रहा है 3000 रुपे मैं यह चाहता हूं कि जब price 2500 रुपे आ जाए निए 2500 रुपे आ जाए तो मुझे एक notification आ जाए मेरे application में या मेरे email में कि भाई reliance का price 2500 आ गया है क्या मुझे खरीदना है क्या मुझे करना है तो वो alert हम उस चीज़ के लगाते हैं free में भी आप alert लगा सकते हैं लेकिन free में कुछ कम alert लगा सकते हैं और paid version में कुछ ज़्यादा alert लगा सकते हैं ठीक है तो इसका alert का काम यह होता है कि कि किसी price क सेट कर दिया आपने कि भाई यहाँ पर आगा तो मुझे एक notification आ जाए phone में या email में ठीक है उसके बाद यहाँ पर headlines for Reliance जैसे जो भी आप select करे रहेंगे या जो भी आज की पूरी चीज है जैसे यहाँ पर मैंने Reliance का खोल रखा है जैसे मैंने यहाँ पर chart है यह Reliance का खोल पूर दूर साइड और उसके बाद मैं headline पर जाओ तो देखो access bank से related मिलको सारे headline जो news है क्या ना मेंटा वह सारे चीज़े यहाँ पर देखने को मिल जाएगी तो यह ऐसे काम करता है next हमारे पास आ रहा है data window यह नहीं data window का मतलब उसी share price का या उसी stock price का एक दिन में कितना high है कितना low है वो सब यहाँ पर आपको दिखता अब high low तो मैंने आपको समझा दिया एक दिन आपको पता है stock market कुछ घंटे काम करता है पूरे दिन काम नहीं करता like crypto market 24 गंटा चलता है तो वैसे ही stock market 24 गंटा नहीं चलता इसका एक timing होता है कितने volume था volume मतलब कितने number of shares इधर buy and sell like 2 share buy हुए तो 2 cup volume है 3 share buy sell हुए तो 3 cup volume है तो वैसे 6.67 million का और change क्या दर्साता है change का मतलब यह दर्साता है कि आज जो stock खुला था यानि जो morning में stock जिस price पे आया बिचने के लिए खरीदने के लिए उससे last में कितना हुआ है तो उपर गया महां से या नीचे गया तो आज य दिखाता है कि change कितना हुआ है वोपर पर जाता था तो प्लस में दिखाता माइनस में तो यह आप देख सकते हैं उसके नीचे हम next बात कर लेते हैं तो यह जो यह जो चीज है ने काईज यह अलग-अलग होती है बेसी volume के इसाफसे या percentage जो जैसे एक दिन में मान के चलते कि इसी stock ने बहुत ज्यादा gain कर दिया तो वो यहाँ पर track कर सकते हो आप कि कौन सा वो stock है जो एक दिन में आज के दिन में 24 गंटे में बहुत ज्यादा pump किया है ऐसी कौन से stock है जिन्होंने बहुत ज्यादा lose किया है लानी बहुत ज्यादा price उनका dump हुआ तो यह सब चीज जाके जिसको हम बोलते है hot list वहाँ पर जाके check कर सकते हो अब guys calendar का क्या है calendar में दिखाता है like earning calendar आप देख सकते है earning calendar में क्या दिखा सकते कि कौन सा जो stock का price है उसकी क्या calendar या जो earning है वो आने वाले like यहाँ पर वही company दिखाएंगे आपको जिनका कुछ न कुछ earnings आने वाले दिन में आने वाला हो यहाँ US की दिखा रही है यहाँ पर इसकी दिखा रही है ठीक है यहाँ पर जाके आप select भी like event जो है वो आप set कर सकते हैं next यहाँ पर आते हैं my ideas यानि guys यहाँ पर वो ideas हैं जो आप share करोगे बाद में अभी आपके लिए कोई काम का नहीं यह भी चीज जिसे आपने share किया आपको लग रहा है कि price यहाँ से उपर जागा तो आपने screen shot लिया उसका और यहाँ पर share कर दि तो यह मैंने इधर side का पूरा एक overview दे दिया I hope यह side आपको दिख रहा होगा मेरा अगर photo आ रहा है तो no issues मैं photo को थोड़ा सा इधर shift कर देता हूं so that आपको एक idea अभी लग जाएगा अब side आपको दिख रहा होगा कि मैंने जो explain किया है वो क्या options आ रहे और guys मैं आपसे request करत जा रहा हूं आप दूसरे laptop में उसको open करो और practice करो यह it's all about more you will practice the more perfect you will become मतलब यह जारा जो game होता है technical analysis का practice के उपर होता है आप इसको जितना practical करो उतना चीज़े याद रहेंगे आपको मुझे भी जो मैं practice नहीं करता मैं भी बोल जाता हूं तो आपको याद रखने के लाइने खीर चीए यह देखिये क्या है ठीक है तो यह पूरा जो पैनल है मैंने आपको समझा दिया अब let's go here अब publish करने के लिए आप जो मुझे आपने यहाँ पर technical analysis किया है तो यह मुझे लगता यह section मैं आपको बाद में समझा हूं क्योंकि पहले यह समझाता हूं यह ज करना है वही Tata का share कितने रुपय का चल रहा है यह TCS का share कितने का चल रहा है तो मैं यहाँ पर यह नहीं लिखूँआ कि Tata Consulting Services मैं वह भी लिखूँआ तो भी आ जागा लेकिन मैं उसका एक shortcut यानि उसका टिकर मैं यूज करूँँगा तो मेरे को share automatic मिल जाएगा तो यहाँ पर वो नाम आता है ठीक है उसके नीचे यहाँ पर अलग अलग तरीके से आप compare कर सकते हैं यहाँ पर day और यह day अब दिखा रहा है कि एक दिन में एक candle जो है अब एक candle क्या होता हो समाझ यह थोड़ा सा आपको एक ब्रीफ आइडे मिले जाइज यह candle होता है candle में चार चीज़े होती है एक opening closing high and low अब इसको जिस्ट आप एक example में समझेए अभी detail में नहीं समझा रहा हूँ opening का मतलब कि candle कहां पर open हुआ ठीक है green candle को हम consider करते है closing का मतलब close कहां पर हुआ high का मतलब कि कितना high गया हुआ था यह और कितना low इसने create किया है ठीक है वैसे ही ultra होता है red candle में याई open यहाँ पर हुआ high यहाँ पर गया ठीक है low यहाँ पर गया maximum close यहाँ पर हो गया तो जो opening price होता है याई red candle का यह वाला price अगर closing price से कम है right अगर opening price जादा है closing price कम है तो candle red होगा तो यह just basic समझिए यहाँ यहाँ पर जितने भी घंटा select करेंगे आप उतने घंटे में यहाँ पर नीचे गया है वह यहाँ पर घंटे के हिसाब से दिखाएगा अगर आप एक मिनटे candle select करेंगे तो एक मिनट में पर नीचे कितना हु हैं इनको candle बोलते हैं यह दिखाएगा आपको है ना तो हम इसको day में कर देते हैं वापस हो दाट एक अच्छी picture लगे नेक्स हम बात करते हैं आप इंडिकेटर का क्या मतलब होता है इंडिकेटर एक ऐसे tool होते हैं जिनकी मदद से आप जान सकते हो कि कब buy करना है कब sell करना इंडिकेटर भी आपको मदद करते हैं तो यहां पर अलग अलग तरीके के इंडिकेटर होते हैं like RSI like MACD like EMA ठीक है like SMA वो मैं आगे वाने वीडियो में समझाओ आप समझ जाए कि बस अगर आपको कोई इंडिकेटर बोले तो आप यहां पर pivotable, VWAP सब चीज यहां पर आप यहां पर एक नया column जुड़ जाएगा, तो simply यहां पर वो करने आपको next यहां पर template आप template क्या है जैसे आपने select कर ले के भाई एक बार मैं click करूं तो मुझे तीन indicator एक साथ आए या दो indicator एक साथ आए, तो वो चीज आप यहां पर कर सकते है, Ctrl A यहां पर alert का मतलब जो मैंने share का, जिस भी coin का, वो यहां पर दिखिया, जैसे मैंने यह reliance यहां पर दिख रहा मुझे, लेकिन यहां पर पूरा reliance industries दिख रहा है, अगर मुझे search करना है Tata TCS का, तो मैं आपको क्या बोला कि, आपको यहां पर जाके click करना है, और यहां पर जो reliance किजगा, इसको सीधा कर करूँगा, मैं लिखूँगा, मुझे bitcoin का ticker पता है, BTC, तो यहां पर bitcoin आजाएगा, अलग-अलग exchanges पर, जैसे अगर मुझे btc नहीं पता, तो अगर मुझे bitcoin total लिखना है, तो मैं total bitcoin भी लिख सकता हूँ, यहां पर bitcoin का जो भी chart होगा, जो भी exchange पर होगा, जो भी मुझे च करता हूँ, कि मुझे SBI के share आ जाए, मतलब SBI का chart मैं देखना चाहता हूँ, तो सीधा मैं अगर type करूँगा, SBI, तो अपने आप यह जो option है, यह open होगा आता है, जैसी, अपने keyword में कुछ type करता है, जैसे मुझे state bank of India, NSC पर देखना है, इधर side यह बहुत important है, ठीक है, यह आप समझाता हूँ, क्या होता है, जैसे, यहाँ पर आपने ticker डाला, जो भी आपको चाहिए, वहाँ पर उसका नाम आ जाएगा, और यहाँ पर NSC, BSC, यह क्या है, यह जो last में दिखाता आना है, यह दिखाता है, stock exchange की, कहां का exchange है, अब मुझे SBI को किसी और देस में तो भ वाला chance, तो ऐसे आप इस चीज, पूरे चीज को निकाल सकते हैं, यहाँ पर लिख दिया, वंडे का चार्ट है, यानि एक दिन में, यह जो candle है, एक candle एक दिन को represent कर रहा है, NSC, यहाँ नेशनल स्टॉक विजिन, ट्रेडिंग व्यूट, ठेक है, यहाँ पर market close है, वो सब द करता हूँ, कि अगर आपने यह वीडियो देख लिया, तो आपको basics जानने के लिए और कोई वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, guys, trust me, it's all about कितना आप practice करता है, मैं अभी बहुत नया था था, मुझे भी बहुत सारा confusion होता था, especially, यह lines को लेके, या trend line क्या होता है, बहुत बहुत सारा question था, तो मैं try करूँ हों कि आपको basic से समझाओ, so that आपको एक अच्छा idea मिलेगा, तो आई दिखिए, यह जो four lines आपको दिख रहे हैं, dotted lines, जैसे जैसे मैं cursor move कर रहा हूँ, lines आपको दिख रहे हैं, one second मैं अपने आपको वापस से यहां कर दो, so that आपको जैसे इन options पर आप click कीजिएगा, हर एक option की कुछ option मिलेंगा, और यह option करने के लिए आपको यहां side में एक button आएगा, उस पर click करना हुआ, एक इसमें कितने वह है, जैसे अगर मैं cross पर करूँगा, तो मेरे को cross ऐसा दिखाई दे रहा है, यह जो मेरा mouse का button है, यह cross में दिख करना है, तो मैं वह मीटा सकता हूँ, तो mostly लोग cross में रखते हैं, यह cross में TA करना, drawing करना charts के उपर अशान होता है, guys, दिखो हम लोग है technical enhancer, we don't have that much time to study about balance heat and profit earned inflation and stuff like that, so what we can do is, just we can draw on charts, अब यह section खतम है, इसके नीचे आते हम, नीचे वापस से आप click करेंगे, बहुत सारे य hand line चाहिए, हमको arrow चाहिए, हमको horizontal line चाहिए, horizontal ray चाहिए, और यह सब चाहिए, आप देखिए, जो भी चाहिए, और आप उसको चाहते हैं कि आपको one click में available हो जाए, तो आप जो उसके आगे star mark है ना, उसको click कर जीए, जैसे मैंने यहापर star mark कर दिया, जैसे मुझे यह वाल कर दियता हूँ, अब अब देखिए, trend line का मतलब क्या होता है, trend अब सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा एक over brief देता हूँ, कि trend क्या होता है, trend का मतलब, देखिए, कोई भी price हमेशा उपर ऐसे नहीं जाता, price थोड़ा उपर जाता, फिर थोड़ा नहीं चाहता, फिर उपर higher highs, lower highs बनाते हूँ, price जाता है, higher highs, higher lows, ठीक है, तो आप ऐसे इसको समझ सकते हैं, तो देखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है, trend line का अगर आप use करते हो, तो आपको एक trend दिख रहा है, जैसे अगर मैं यहाँ पर लगा हूँ, तो मुझे clear cut दिख रहा था, कि भाई, यह जो stock है यहाँ जो SBI है, हमारा काफी दिनों से, just a rough diagram मैं आपको लिखा रहा हूँ, कोई clear cut exam, मतलब यह diagram ने, just a rough, तो हमको क्या दिख रहा था, कि market उपर जा रहा है, फिर थोड़ा सा नीचे आ रहा है, यानि यह वाला point, यानि market उपर जा रहा है, थोड़ा सा नीचे आ रहा है, फ mean lines मतलब price उपर, तो यह जो हम चीजे देख सकते, यानि जो मैंने जो line बनाई है, आपके सामने, यह मैंने किसे बनाई, यह tool इसको हम बोलते है, trend line, यानि trend line को दिखाता है, इसको आप ऐसे click कीजिए, जहां से आपको खीचना है, जहां तक ले जाना है, वहां तो जैसे मु जो hold gently हो, like this, जैसे मुझे दिख रहा कि बार बार price इस वाले range है, यानि 409 के आसपास आके, यहां पर एक बार resistance लिया, यहां पर support लिया, अब यहां पर वापस support लिया, तो अब यह area जो हो जाएगा, हमारा area of interest हो जाएगा, यानि यहां पर कुछ तो ऐसा price है, जो बार बार price को check करने आता, या price इसके साथ manipulate करता है, जो भी आप बोल सकते हैं, यह जो area है, मोटा thick area, इसको बोल सकते हो, 400-300 से लेके, 425 का जो area है, इसके लिए support बना है, अब support क्या है, एक ऐसा price, जहां पर किसी भी stock, crypto, या किसी भी चीज का price आके, वापस से उपर जाए, या resistance, एक कोई भी price आके, वहाँ से नीचे आने लगे, support and resistance, ठीक है, guys मेरे पास दूसरा भी एक channel है, लेकिन उसमें कुछ issues आ गया है, तो मैं वीडियो नहीं डाल पार हूँ, लेकिन उसका एक वीडियो मैं यहाँ पर link कर देता हूँ, what is support and resistance, in fact आप जाके पूरी playlist महाँ पर देख सक सकते, like मुझे लिखना है, SBI, ठीक है, तो मैं SBI माउस का यूज करके लिख सकता हूँ, अभी यहाँ पर मैं आपको advanced tool नहीं बताऊँगा, जो basic tool है वो बताऊँगा, like अगर आपको कुछ text लिखना है, तो आप T पर click करके यहाँ पर, यहाँ पर छोड़ दीजिए, और आपको एक idea लग जाएगा, ठीक है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ज्यादा चीज़े आपके काम की नहीं है, until आप advance नहीं है, यह भी चीज़े आपको धेदीर मैं आपको बताऊँगा, यह भी खास नहीं है, काम की है तो आपका यह scale, जैसे मुझे यह मेज़र करना ह कि इस price यानि 425 से लेके कितना stock उपर गया, तो यहां से हम बता सकते हैं कि यहां से 508-9 रुपे जो है, यह 21% का आसपर, यहां से 21-22% का pump यानि उपर की तरह बुल मारा है तो आप इस scale का use कर सकते हैं, इस zoom in, zoom out का use कर सकते हैं, जैसे मुझे यहां पर कोई चीज जूम करन मुझे मेरे skin में यही area दिखाएगा, वापी से मैं zoom out कर लेता हूँ, ठीक है, next हम बात करेते हैं, चुमबक की, चुमबक क्या होता है, magnet mode, like, magnet mode is like, जैसे magnet होता है लोग से चपकता है, तो वैसी यहां पर drawings प्राइस से चपकते है, for example, अगर मैं सबची delete कर दूँ है, तो मैं आप मेरे को बोल्या कि यहां यया तो यहां लगा यू ऊपर लगाओ, यहाां पर माॉस रख रहा हूं烏 हो, अपने यहां पर आप यहां पर यहां पर यहां पर जा रहा हूँ, एक glitch दीखेगा आपको, अपने यह शिदऻ सीधा ले जहा रहा हूँ, यहां अटना अप करके आप जैसे मन वैसे ले जा सकते हैं न कोई ऊपर आप बकर यही चीज वन है तो आप जो ले जाएंगे तो आप बोलोग की आप तेड़ा ले जा रहे हो गलत ले जे बहो अपने आ You can Use this Magnet बटन राइट अब यहां पर जो option आती है यह डिलीट का option जिसे यहां पर कुछ भी आपने खिजड़ी पगाई यहां पर लिखा या ड्रोग किया उसके बाद एक click में है आप पूरा सबको इन रिखा है इसला यहां फा सब्सक्राइक है नो कि यहां पर भार कर सकते हैं जो आपने लिखा है ठीक है इहां पर बहुत गईज बहूंज़ dare लेकिन कि ये cocktail क्या है कैंडल देख के समझतना है और रहीं आप रेली में शीखनाने हैं तो इस वीडियो को अपने उन भाईयों से दिखाओ और मैं आप चाहते हूं इसको दो से तीन पर आप देखो आपको यह प्रैक्टिस हो जाए कि कैसे करना है होती चीज है क्या होती है क्योंकि यही है जो चीज हमें कमागा कि देने वाले है है न हमार पास पैसा हो ना हो लेकिन अगर यह चीज हम करना सीक है तो कल को जब भी पैसा होगा ना तो हम अच्छा पैसा उससे पैसा बना लेंगे अगर हमारे पास यही चीज नहीं रहेगी और कल को पैसा भी हो जाए तो पैसा हम लोजी करने वाला है तो यह चीज आपको आना बहुत ज़रूर है ठीक है तो गाइस मिलते हैं आउट्रो में गाइस आई होप यह जो वीडियो मैंने बनाई आपको पसंद है हुआ गाइस ऐसी वीडियो मैं और आपके लिए क्या हूँ तो आपको अच्छे समझा पाऊं कि चीजे कैसे काम करती है कैंडल सिक क्या होता है पैटन क्या है टाइम लगेगा ऑल्दो मैं थोड़ा बीजी हूँ यह चीजे बनाने में टाइम लगते रिकॉर्ड करने में टाइम लगते कर मैं लाइफ कर पाता तो बहुत अच्छा होता मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप इसमें कुछ ऐसा फाइंड करते हैं जो हैल्पू लगता है यह आप चाहते हैं कि उसके पर मैं और वीडियो बनाऊं तो नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएगा मुझे पता है most of the log इसमें नए होंगे पुराने होंगे सब के लिए कॉंटेंट है इसमें बहुत सारी चीजे ऐसी थी जो आप लोगो पहले से आता होगा और थैंक्यू आपने वीडियो को वाच किया इस वीडियो को दोस्ते के साथ सेयर कीजिए अच्छा मेरे को रेस्पॉंस कीजिए कम से कम इसमें मुझे पचास तो लाइक दिलवा दो अगर पचास व्यूज आ गए तो मैं चाहता हूँ अगर 100 व्यूज आ गए तो मैं दूसरा पार्ट उसका फटा फट निकालूँगा अगर 100 व्यूज आ गए तो 100 व्यूज के बाद I'll put second video of technical analysis और मुझे पचास लाइक चाहिए गाइस मिलता है ऐसे किसी बस वीडियो में जब तक लिए मस्त रही आवाद रही और बोलत रही भारत माता की चै